गरीब कलियान रोजकार अभ्यान प्रादकानी प्रारवी च्रण तरम प्रधानी मोडी माचलेट तो नारू लेवलो चुद्धा इस अभ्यान के तहट आदूनिक सुविदाओं से भी गाउं को जोड़ा जाएगा अब जैसे शहरों की तरह ही गाउं में भी हर घर में सस्ता और तेज इंटरनेट होना जरूरी है जरूरी इसलिए ताकि गाउं के हमारे बच्चे भी अच्छे से पढ़ लिख सकें गाउं की इस जरूरतों को गरीब कल्यान रोजगार अभ्यान से जोड़ा गया है देश के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है जब गाउं में शहरों से ज़्यादा इंटरनेट इस्तेमाल हो रहा है गाउं में इंटरनेट की स्पीड बढ़े फाइबर केबल पहुंचे इस से जुड़े कारिय भी होंगे साथियों ये साप ये साहरी योजना है ये काम करेगा कौन गाउं के ही लोग करेंगे मेरे जो स्रमिक साथी साथ में जुड़े हैं आप लोग ही करेंगे चाहे मद्दूर हो मिस्त्री हो मट्रियल बेचने वाले छोटे दुकानदार हो ड्राइवर हो प्लंबर हो इलेक्रिशन हो मेकेनिक हो हर प्रकार के साथियों को रोजगार का इसमें आउसर है जो हमारी बेहने हैं उनको भी स्वयम सहायता समुओं के माद्यम से भी जोड़ा जाएगा ताकि वो अपने परिवार के लिए अतिरिक्त साधन जुटा सके साथियों यही नहीं आप सभी समिकों आप सभी के हुनर की मैपिंग की भी शुरुवात की गई है यानि की गाउं में ही आपके हुनर की पहचान की जाएगी ताकि आपके कौशल के मताबिक आपको काम मिल सके आप जो काम करना जानते हैं उस काम के लिए जरुरत मन्त खुद आपके पास पहुंच सकेगा साथियों सरकार पूरा प्रयास कर रही हैं कि कोरोना महमारी के इस समय में आपको गावों में रहते हुए किसी से कर्ज न लेना पड़े, किसी के आगे हाथ न फैलाना पड़े, गरीब के स्वाबिमान को हम समझते हैं. आप स्रम एव जैते, स्रम की पूजा करने वाले लोग हैं. आपको काम चाहिए, आउसर चाहिए, रोजगार चाहिए. इस भावना को सर्वो पर ही रखते हुए ही सरकार ने इस योजना को बनाया है. इस योजना को इतने कम समय में लागू किया है. इस से पहले आपकी और देश के करोडों गरीबों की ततकालिक जरूरतों को पुरा करने के लिए भी सरकार ने लोगडाउन के प्रारम में तुरंट एक के बाद एक कदम उठाये थे. आत्म निर्भद भारत अभ्यान की सुरुआ थी. प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना से हुई थी. और मुझे बराबर याद है कि जब शुरू में हमने गरीबों के लिए इतनी योजना ये लाए तो चारे तरफ चिलना हट शुरू हुई थी. उध्योगों का क्या, व्यपार का क्या, MSM का क्या, सबसे पहले ये करो. बहुत लोगों ने मेरी यालोचना की थी. लेकिन मैं जानता हूँ, इस संकट में गरीब का हाथ पकड़ना प्रात्मिकता थे मेरी. और इसलिए हमने सबसे पहले गरीबों पर बई दिया था. इस योजना पर कुछी सब्ता के भीतर, करीब-करीब, पौने दो लाग करोड रुपे खर्श किये गए हैं. इन तीन महिनों में असी करोड गरीबों की थाली तक राशन दाल पहुंचाने का काम हुआ. राशन के साथ-साथ उन्हें गैस सिलिंडर भी मुप्त दिये गए. इसी तरह, बीस करोड गरीब माताओं बहनों के जनदन खातों में, दस हजार करोड रुपे से अधिक सीधे ट्रांसफर किये गए. गरीब, बुजूर्ग, माताओं, बहनों और दिव्यांग साथियों के लिए, एक हजार रुपे के सहायता भी सीधे उनके खातों में भेजी गई. सोचिए, अगर गर गर जाकर आपके जनदन खाते न खुलवाए गए होते, मोबाइल से इन खातों और आधारकार को जोड़ा नहीं होता, तो ये संबभ होता क्या? इतने कम समय में रुपिय योजना पहुंचती क्या? और पहले का समय तो आपको भी याद है, क्या होता था? पैसे उपर से चलता था, तो आपके नाम से ही चलता था, लेकिन न कभी वो आप तक पहुंचता था, न कभी वो पैसा आपका होता था, पता नहीं कहां चला जाता कहां गायब हो जाता था अब यह सब बदल रहा है आपको सरकारी दुकान से अनाज की दिक्कत नहों इसके लिए एक देश एक राशनकार योजना भी शुरू की गई है ज्यानी कि अब हमारे गरीब भाई बहन एक ही राशनकार पर देश के किसी भी राज्य में किसी भी शहर म अगर उनको वहां जरूरत है तो वहां भी राशन ले सकेंगे साथियों आत्म निर्भर भारत के लिए आत्म निर्भर किसान भी उतना ही महत्पूर्ण है लेकिन इतने वर्षों से हमारे देश में किर्शी और किसान को बेवज़े के नियमों और कानूनों से बांद कर रख गया था आप सब किसान साती जो सब मेरे में सामने बैठे हैं आप तो खुद ही इतने सालों से इस बेवज़ी को मैसूस कर रहे होंगे किसान अपनी फसल कहां बेचे सकता है अपनी फसल को स्टोर कर सकता है या नहीं कर सकता है ये भी ताय करने का अधिकार किसान को नहीं द इस तरह के बेद्भाव वाले कानूनों को हमने दो सब्ता पहले खत्म कर दिया है अब आप कहां फ़सल बेचेंगे ये सरकार तैं नहीं करेगी बाबू लोग अधिकारी लोग तैं नहीं करेंगे बलकि आप मेरा किसान खुद तैं करेगा अब किसान अपने राज के महार भी अपनी फ़सल बेच सकता है और किसी भी बाजार में बेच सकता है अब आप अपनी उपज का अच्छा दाम देने वाले व्यापारियों से कमपनियों से सीधे जूर सकते हैं उन्हें सीधे अपनी फ़सल बेच सकते हैं पहले जो कानून फसल के स्टॉक करने पर रोक लगाता था, अब उस कानून में भी परिवर्तन कर दिया गया है। साथियों, आत्म निर्भर भारत पैकेज में किसानों की फसल रखने के लिए कोड स्टॉरेज बने, किसानों को सीधे बाजार से जोड़ा जाए, इसके लिए भी एक लाग करोड के निवेश की गोश्णा की गई है। जब किसान बाजार से जोड़ेगा, तो अपनी फसल को जादा दामों पर बेचने के रास्ते भी खुलेंगे। आपने आत्मंदिर भर भारत अभ्यान के तहट एक और फैसले के बारे में भी सुना होगा। आपके गावों के पास कस्बों और छोटे शहरों में स्थानिये उपज से अलग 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 उत्पाद बनें, पैकिंग वाली चीजें बनें, इसके लिए उद्योग समूब बनवाएं गयाएंगे। इसका बहुत बड़ा लाप किसानों को होने जा रहा है। अब जैसे खगड़िया में मक्का की फदल कितनी अच्छी होती हैं लेकिन अगर किसान मक्के के उत्पाद बनाने वाली कंपनियों से सीधा जुड़ जाए, खगड़िया की मक्का के लोकल प्रोड़क तैयार हो, तो कितना फाइदा होगा। इसी तरह बिहार में मकाना है, लीची है, केला है, हमारी यूपी में आवला है, आम है, राजस्थान में मीच है, मद्ध प्रदेश की डाले हैं, उडिसाज आरखन में वनों की उपजे हैं, कि हर जिले में ऐसे अनेक लोकल उत्पाद है, जिन से जुड़े उद्योग पास में ही लगाए जाने की योजना है, साथियों, बीते छे वर्सों से लगातार चल रहें इन सभी प्रयासों का एक ही उद्देश है, हमारा गाउं, हमारा गरीब, अपने दम खम पर खड़ा हो शसकत हो, हमारे किसी गरीब, मद्दूर किसान को, किसी के सहारे की जरुरत न पड़े, आखिर हम वो लोग हैं, जो सहारे से नहीं, स्रम के सम्मान से जीते हैं, गरीब कल्यान रोजगार अभ्यान से, आपके इस आत्म सम्मान की सुरुच्छा भी होगी, और आपके स्रम से, आपके गाउं का विकास भी होगा, आज आपका ये सेवक और पुरा देश इसी सोच के साथ इसी संकल्प के साथ आपके मान और सम्मान के लिए काम कर रहा है आप काम पर निकलें लेकिन मेरा ये भी अनुरोध है कि जरूरी सावधानी भी रखें मास लगाने का गमचा या चहरे को कपड़े से ढखने का स्वच्छता का और दो गज की दूरी के नियम का पालन कभी भी भूलना नहीं है आप सावधानी बरतेंगे तो आपका गाउँ आपका घर इस संक्रमन से बचा रहेगा ये हमारे जीवन और हमारी आजीविका दोनों के लिए बहुत जरूरी है आप सब स्वस्त रहिए आगे बढ़िए और आपके साथ देज भी आगे बढ़े इसके लिए मेरी आपको बहुत बहुत शुब कामना है मैं सभी आदर्णी मुक्हमंत्रियों का आभारी हूँ विशेश रुपसे बिहार सरकार का आभारी हूँ इस अत्यंत महत्मुन काम की योजना करने के लिए और उसको आगे बढ़ाने के लिए आपके साथ और समर्थन के लिए मैं आपका आभार वेक्ते करते हुए आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद